नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल आपके ही यूट्यूब परिवार में। तो बड़ी इलायची की चर्चा करेंगे। बड़ी इलायची बहुत दिनों से साइलेंट चल रही थी, आपको पता ही है, लेकिन आज थोड़ी साइलेंट जो शांति थी उसकी भंग हुई है। और मैंने आपको पहले बोला भी था कि मैंने कहा बड़ी इलायची की शांति से इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें बड़ी इलायची की शांति से घबराने की ज़रूरत कागज़ वालों को होती है, हाजिर वालों को मेरे हिसाब से बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि कागज़ वाले जो है दीवारों को नोचते हैं, हाजिर वालों को किसी तरह की कोई टेंशन इसके अंदर नहीं रहती है। तो चलिए बड़ी इलायची पे चर्चा कर लेंगे, साथ में आपको भाव भी दे देंगे कि किस तरह से भाव जो है आज फ्लेक्सिबल हुए, मतलब यूँ समझ लीजिए कि तेज़ी फिर तेज़ी फिर तेज़ी की तरफ जो है बड़ी इलायची चलनी चालू हुई है। तो चलिए दोस्तों इसके ऊपर चर्चा करेंगे, लेकिन चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। लगता हो वीडियो शेयर के लायक है तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो देखिए बड़ी इलायची में मैंने जो आपको बोला था आगे तेज़ी रहेगी, वो तेज़ी चल ही रही है, लेकिन बीच बीच में शांति होती है तो आप लोगों में थोड़ी घबराहट ज़्यादा बढ़ जाती है कि एकदम से कि बड़ी इलायची शांत हो गई है, क्या होना होगा क्या नहीं होगा, या फिर जो जैसा भी आपके दिमाग में विचार आता है तो उस विचार को ख़त्म करने के लिए मैं कंटिन्यू आपको अपडेट करता रहता हूँ कि भाई इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको थोड़ी शांत रह सकती है। देखिए कमोडिटी है, किसी न किसी कारणवश जो है किंतु परंतु इसके अंदर चलती रहती है, लेकिन घबराने वाली बात इसके अंदर जो है बिल्कुल भी नहीं होती है। और सबसे बड़ी बात जब शांति होती है तो मैंने एक चीज़ देखा है, जो कागज़ वाले जो हैं, जिनकी कागज़ वाले जैसे कि मतलब समझ ही चुके होंगे आप मैं किन कागज़ वालों की बात कर रहा हूँ, तो उनके सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स हो जाती है। उनको प्रॉब्लम्स क्या होती है कि जिनके माल को खरीद करके कागज़ में बेचते हैं वो उन्हीं को ही उल्टा पुल्टा बोलना चालू कर देते हैं। क्योंकि देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कागज़ वाले की, उसको किसी तरह के मार्केट से उसको मतलब नहीं होता है, उसको अपनी कटान से मतलब होता है, उसको अपने पलटे से मतलब होता है, दुनियादारी या फिर बाज़ार की दुनियादारी जो है उससे उसको कोई मतलब नहीं होता है। तो मैं उन लोगों को यही बोलना चाहूँगा कि जिससे जिनके जिन व्यापारियों के माल को बेच करके चाहे वो कागज़ में ही कमा रहे हों, उनको अगर वो उल्टा पुल्टा बोलना चालू करते हैं तो इसका मतलब कि व्यापारी तो वो है ही नहीं, है तो वो जुआरी, और जुआरी का काम यही होता है कि उसको अगर कुछ नहीं मिलता है तो वो दीवारें नोचनी चालू कर देता है। इससे अच्छा तो ये है कि वो जितना माल कागज़ों में खरीदते हैं उससे जितना जितनी उनकी कैपेसिटी हो उतना ही माल अगर हाजिर में खरीद करके चले तो उनको ये दीवारें नोचने की बात या किसी को गलत बोलने की बात उनको कभी होगा ही नहीं, कभी उनके दिमाग में भी नहीं आएगा। उनके दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ चलती है, मेरी कटान मेरा पलटा, मेरी कटान मेरा पलटा। और ये कटान पलटा के चक्कर के अंदर जो है वो ये चीज़ें भूल जाते हैं कि वो जिनको भी ये सब बातें गलत बातें बोलते हैं कि चाहे वो कागज़ में ही खरीद रहे हो, माल वो उन्हीं का ही खरीद रहे हैं जिनको वो उल्टा पुल्टा बोलते हैं। कारण कि जिनका वो माल खरीदते हैं उनको पूरी पूरा मार्केट देखना होता है, इसके अलावा एक्सपोर्ट को भी देखना होता है, बाज़ार को भी देखना होता है, बड़ी कंपनियों को भी देखना होता है, लेकिन कागज़ वाले को सिर्फ अपना कागज़ ही देखना होता है, इसके अलावा उसको कुछ नहीं देखना होता। इसीलिए वो कुछ भी बोल सकता है। मतलब कि यूँ समझ सकते हैं कि कागज़ वाले के सबसे ज़्यादा टेंशन रहती है, क्योंकि मैंने जो बोला आपको उसको पलटा कटान के अलावा कुछ उसको सूझता नहीं हो सकता है, उसको रात को नींद में भी जो है इलायची ही नज़र आती हो, क्योंकि कारण है कि उसको तो उसका हर दिन जो है ख़तरनाक होता है, अरे कल क्या होगा, अरे कल क्या होगा। तो भाई इससे अच्छा ये है कि आप थोड़ा माल खरीदिए, हाजिर में खरीदिए, कम से कम रात की नींद जो है वो तो शांति से आएगी। लेकिन नहीं, हमें नहीं करना क्योंकि हमें आदत पड़ चुकी है। हमें तो वही काम करना है जिससे हमको नींद ना आए, जिससे हम सो ना सकें और जिससे हम किसी और को उल्टा पुल्टा, और वो भी उन लोगों को उल्टा पुल्टा बोल सकें जिनका माल खरीद करके वो दो पैसा अपने घर में लेकर के जाते हैं। तो मैं तो उनको यही बोलना चाहूँगा कि भाई थोड़ा थोड़ा हाजिर में माल खरीद लीजिए तो इन चीज़ों से बच जाएंगे, क्योंकि किसी और को, किसी बड़े व्यापारी को आप गलत बोलेंगे तो गलत आपका ही होगा, उनका कुछ नहीं, उनका कुछ नहीं होने वाला। जो प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी वो आप ही को होंगी। और रही कागज़ में कमा रहे हैं तो दो दिन कमाएंगे और दस दिन जो है उसमें गंवाएंगे। तो गंवाने से अच्छा है कि थोड़ा हाजिर में लेकर के चलते रहे तो नो डाउट कमाई थोड़ी कम होगी, लेकिन नींद भी बड़ी शांति की आएगी। तो मेरा कहने का मतलब तो यही है कि भैया कागज़ को छोड़ दीजिए, हाजिर को पकड़ लीजिए, तो टेंशन फ्री, किसी को कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। भाव नहीं आएगा तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी और भाव आएगा तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जब हाजिर में होगा तब बेचोगे तो आपको घाटा होगा, जब बेचोगे ही नहीं तो घाटा आपको कहाँ से होगा। तो मेरा तो यही मानना है कागज़ को छोड़ करके हाजिर में चलिए, बाकी आप अपने विचार से जो है अपना काम कर सकते हैं और रात की नींदें जो है हराम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि मैं तो यही चाहता हूँ आप लोग शांति से सोएं और डर डर के ना रहें। रात को भी शायद नींद में उठ करके डर जाते होंगे कि अरे इलायची गिर तो नहीं गई है, अरे इलायची गिर तो नहीं जाएगी। तो इससे अच्छा ये है कि आप उसको साथ में लेकर के चलें, अपने बगल में लेकर के चलें, अपने कोल्ड में रख करके चलें, चाहे वो दस बैग ही लेकर के चलें, क्योंकि दस बैग भी लेकर चलेंगे वो आपको अच्छी नींद देगी। और अगर आप कागज़ में लेकर चलेंगे तो वो छोटा सा कागज़ आपको जो है रात भर जो है सोने नहीं देगा। बाकी आपका विचार है, आप अपने हिसाब से जो जैसा भी करना चाहें कर सकते हैं। मेरे दिल में जो विचार आता है मैं आपको बोल देता हूँ, क्योंकि इन दिनों के अंदर मैंने कुछ ज़्यादा ही सुना है साइलेंट होने के बाद में कि उन्हीं व्यापारियों को उल्टा उल्टा बोला जाता है जिन्हीं व्यापारियों के माल ये लोग खरीदते हैं कागज़ वाले। और मुझे पता है जिनके पास हाजिर का माल है उनको इतनी टेंशन नहीं है, सबसे ज़्यादा टेंशन जो है कागज़ वालों को ही रहती है। तो देखिए आप भाव की बात कर लेते हैं आज की, जो मैं आपको कितने दिनों से बोलता रहा कि कुछ कुछ थोड़ा सा धैर्य रखिए, जल्दी जो है इसके अंदर आगे की तरफ बढ़ने की कगार जो है अपने को मिलने चालू हो जाएंगे, आगे की तरफ बढ़नी चालू जरूर होगी। और हमेशा से मैं आपको बोलता रहा था कि जब ये शांत होती है तो उसका मतलब आप गलत वे में लेकर के ना चलें, पैनिक ना हो, घबराएं ना। लेकिन जो समझ जाता है वो तो शांत रहता है, जो नहीं समझता है वो शायद घबरा करके माल बेच देता है, और जो बेच देता है फिर उसको पछताना ही पड़ता है। तो चलिए आज के भाव की बात कर लेते हैं। तो आज पहला भाव जो आया था, जो लास्ट भाव था, पहले उसकी बात कर लेते हैं। लास्ट भाव पंद्रह सौ पच्चीस था, ये आपको पता ही होगा। और आज के अगर पहले भाव की अगर बात करते हैं तो वो पंद्रह सौ पचास गया था, ये भी आप लोगों को शायद पता ही होगा, फिर भी बोल देता हूँ। नेपाल टॉप जे जे आज का भाव पंद्रह सौ पचास पहला भाव था। उसके बाद में नेपाल टॉप जे जे का सेकंड भाव आया जो था पंद्रह सौ साठ रुपये।
रुपये, मतलब कि कुछ ही देर के अंदर दस रुपये का जंप इसके अंदर अपने को देखने को मिला। और उसके ही कुछ देर के बाद की अगर बात करते हैं तो नेपाल टॉप जैसे पंद्रह सौ पैंसठ पे पहुंच गया। तो मतलब कि तेज़ी की तरफ जो है अग्रसर जो है इलायची जो है हो चुकी है, जिसको आप शांति बोल रहे थे कि शांति है शांति है, और कुछ लोग तो ऐसा भी बोल रहे थे कि शायद ये अब कभी नहीं बढ़ेगी या फिर बढ़ नहीं रही है या फिर पता नहीं क्या होने वाला है। और इस पैनिक में आकर के बहुत लोगों ने माल भी ज़रूर बेचा होगा। और मैं आप लोगों को शुरू से बोलता रहा कि भाई शांति है लेकिन धैर्य रखिए, शांति के साथ में धैर्य रखिए। शांति के साथ में अगर धैर्य रखेंगे तो शायद आपको ज़रूर कुछ ना कुछ मिलेगा। क्योंकि देखिए जिनके पास फिजिकल माल है वो तो शांति रख सकता है, लेकिन कागज़ वाला शांति नहीं रख सकता। उसको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ जो है कंटिन्यू होती रहती है। तकलीफ़ का कारण मैंने आपको बताया ही है कि भाई कागज़ है फिर कटान आ जाएगी, फिर पलटा कराना पड़ेगा, फिर पलटे को ऐड करना पड़ेगा। तो मतलब कि जितना वो कमाएगा नहीं उतना वो कागज़ वालों को पकड़ा देगा। तो इतनी सी बात अगर उनको समझ में नहीं आती है, और अब अगर समझ में आती है और अभी भी अगर वो चालू करते हैं, अभी भी अपना फिजिकल माल खरीद करके अपने पास रखना चालू करते हैं, तो किसी को गलत बोलने की उनको ज़रूरत कभी भी नहीं पड़ेगी। अन्यथा वो हमेशा गलती बोलते रहेंगे कि, और बोलते बोलते भी उनका कुछ नहीं होना, क्योंकि महीने भर के अंदर या साल भर के अंदर कमाएंगे वो दस रुपया और खोएंगे सौ रुपया, क्योंकि वो फितरत और आदत उन लोगों को पड़ चुकी होती है। और ये आदत जो होती है बड़ी ख़तरनाक होती है, छूटती भी बड़ी मुश्किल से है। मेरा काम सिर्फ आप लोगों का कहना कहने का मतलब सिर्फ इतना ही होता है कि इन चीज़ों से बचे हुए रहेंगे तो शायद प्रॉफिट हमेशा थोड़ा थोड़ा मिलेगा, लेकिन मिलता हमेशा रहेगा। और थोड़ा थोड़ा मिलता रहे तब भी मेरे हिसाब से तकलीफ़ नहीं है। ज़्यादा से अच्छा है कि कम आप कमाएं लेकिन शांति से कमाएं, जिससे कि किसी को कुछ बोलने की ज़रूरत अपने को पड़े ही ना। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।